नमस्कार, आप देख रहे हैं KyaApJanteHain। एक शब्द जिसने हम सबके दिमाग को पूरी तरह से कैप्चर कर लिया है, सिर्फ इंडिया में ही नहीं पूरे विश्व में। अगर कोविड के बाद किसी एक चीज की बातचीत हो रही है वो है Pegasus. मेरा नाम है Sonal Mehrotra Kapoor और आज इस शो पर हम आपको बताने वाले हैं कि Pegasus क्या है, ये आपके फोन में कैसे घुसता है, कैसे आपकी इंफॉर्मेशन लेता है, क्या आप इसे रोक सकते हैं और क्या Pegasus जैसे बहुत सारे और सॉफ्टवेयर भी हैं जिनके बारे में हमें शायद पता ही नहीं है। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग शो होने वाला है, तो बहुत ध्यान से देखें। सबसे पहले ये समझने के लिए कि Pegasus है क्या, इसे पूरे विश्व का नंबर वन स्पाई कहा गया है। ऐसा क्यों है, आइए देखते हैं। हमने आपके लिए एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सा एनिमेशन बनाया है। हमने जानने की कोशिश करी कि Pegasus कैसे आपके फोन में आता है और फिर क्या-क्या लेके बाहर जाता है। तो आपके फोन में अगर एक सिंपल मिस्ड कॉल आए तो वो Pegasus हो सकता है। एक सिंपल I message आए जैसे आईफोन में आता है वो Pegasus हो सकता है। एक सिंपल सा कॉन्टैक्ट अगर आए, कोई एसएमएस आए, किसी व्हाट्सएप पर आए, लोगों को लगता है व्हाट्सएप हटा दिया तो शायद टेलीग्राम या सिग्नल में, इन सब के थ्रू Pegasus आपके फोन में एंटर कर सकता है और आपको पता भी नहीं चलेगा कि ऐसा हो रहा है। एक बार ये एंटर कर जाता है तो इस स्टेज को बोलते हैं कि आपका फोन अब इन्फेक्टेड है, आपका फोन अब इस Pegasus का जो स्पाई है उससे इन्फेक्टेड है। एक बार अगर वो इन्फेक्ट हो जाता है तो वो क्या-क्या एक्सेस ले सकता है आपके फोन पर। आपके फोन की सारी पिक्चर्स, सारे वीडियोस, आपकी कॉन्टैक्ट लिस्ट, आपके पासवर्ड्स, आपकी ब्राउजर हिस्ट्री, आपका जीपीएस लोकेशन, लाइव ट्रैकिंग कर सकता है ये स्पाई कि आप कहां पर हैं, कितने बजे हैं। और अगर आपको लगे कि अगर आप अपना फोन से अगर किसी से बातचीत नहीं कर रहे हैं, किसी से इन पर्सन मीटिंग कर रहे हैं, तो उसमें भी Pegasus के अंदर क्योंकि एक बहुत ही यूनिक चीज है कि वो आपका माइक्रोफोन और आपका कैमरा एक्टिवेट कर सकता है। तो अगर आपका फोन में आपने कोई चैट नहीं करी, ये सोच के कि कोई पढ़ लेगा, कोई हैक कर लेगा, अगर आपका फोन प्रेजेंट है इन पर्सन मीटिंग में तो आपकी बातें सुन सकता है, आपको देख सकता है। इसी वजह से इसे दुनिया का सबसे सोफिस्टिकेटेड स्पाईवेयर प्रोग्राम बताया गया है। ये कहां से आया, किस कंपनी ने बनाया, उसके बारे में तो सब जानते हैं, लेकिन आइए हम आपको बताते हैं कि ये जो सॉफ्टवेयर है, स्पाईवेयर है, अ, Pegasus का, ये क्यों इतना यूनिक है। हमने आपके लिए पांच रीजंस निकाले हैं कि Pegasus क्यों सबसे सोफिस्टिकेटेड स्पाई है पूरी विश्व का।
सबसे पहला रीजन है कि Pegasus यूज करता है एक टेक्नोलॉजी जिसका नाम है जीरो क्लिक टेक्नोलॉजी। हमने पहले भी कई शोज करे हैं जिसमें हमने आपको बताया कि कैसे आपको बच के रहना चाहिए कुछ सस्पिशियस लुकिंग लिंक से। कोई आपको इन ईमेल्स भेजे जिसमें आपको लिखे कि बहुत कैश रिवॉर्ड आएगा। हमने आपको पहले भी बताया कि कैसे इन चीजों से बच के रहना चाहिए जिन्हें फिशिंग लिंक्स बोलते हैं। लेकिन अब आपका सारा वो नॉलेज धरा का धरा रह जाएगा क्योंकि Pegasus जो है उसमें कोई आपको लिंक दबाने की जरूरत नहीं है। जीरो क्लिक है ये। आपके फोन पर एक जस्ट मिस कॉल आएगी, आप चाहे उसे उठाएं भी ना, लेकिन वो आपके फोन को इन्फेक्ट कर देगा। सेकंड चीज है कि ये ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल होता है इसे डिटेक्ट करना। ये आपके फोन पे कॉन्स्टेंटली पीछे चलता रहेगा और जितने बड़े से बड़े जो डेटा सिक्योरिटी एक्सपर्ट्स हैं वो भी सिर्फ फोन को देखकर या उसे यूज करके नहीं बता सकते कि इसमें Pegasus लगा हुआ है कि नहीं, क्या ये Pegasus इन्फेक्टेड है। ये इस पे बहुत सारी बातचीत हुई है कि आप जो फिर पढ़ रहे हैं, जो आप सुन रहे हैं, ये सारी चीजें Pegasus कॉन्स्टेंटली सुनता रहता है, उसे डेटा जो है वो निकालता रहता है। और अगर आपको लगे कि आप अपने फ़ोन से कुछ सॉफ्टवेयर्स आप लगा दें कि आपका सेफ्टी नेट बन जाए और आपका कोई एंटीवायरस लगा दें, आप उससे बच जाएं, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। इनफैक्ट इस पे एक बहुत अच्छा कोट है जो गार्डियन ने बात करी उन लोगों से जो एमनेस्टी इंटरनेशनल है, जिस उनकी बर्लिन में एक कंपनी है, वहां पर वो लैब्स में टेस्ट करते हैं ऐसे फ़ोन, और उन्होंने जिन्होंने ये फ़ोन टेस्ट करे जिसमें Pegasus था, उनका एक कोट है कि Pegasus एक बार आपके फ़ोन में अगर घुस जाए तो उस फ़ोन के ओनर से ज़्यादा कंट्रोल Pegasus के पास होता है आपके फ़ोन का। तीसरा, और ये बहुत यूनिक फीचर है जो पहले के किसी भी स्पाईवेयर में नहीं देखा गया है, कि Pegasus खुद ही अपने आप को नष्ट कर लेता है। तो Pegasus decide करता है कि उसने आपके फोन पे आया, आप अगर टारगेट लिस्ट में है तो उसने आपके फोन को इन्फेक्ट करा, और अगर 60 दिन तक आपका Pegasus का जो स्पाईवेयर है वो अपने हैकर से लिंक एस्टैब्लिश ना कर पाए, या उन 60 दिनों के अंदर हैक जो फोन है जिसका इन्फेक्टेड है वो नंबर चेंज हो जाए या डिवाइस चेंज हो जाए, तो अपने आप Pegasus उस फोन में अपने आप को नष्ट कर लेता है। चौथा रीजन जो Pegasus क्यों इतना खतरनाक है, इतना पावरफुल है, कि इसके पास कंप्लीट एक्सेस है आपके फोन का और उसके साथ साथ आपकी जिंदगी का। एक अगर हम एक एनालॉजी दें आपको बॉडी की, तो ये बता सकते हैं कि Pegasus जो है वो एक तरह से आपकी बॉडी के अंदर हार्ट का जो रोल करता है वो वैसा रोल करता है कि एक बार अगर Pegasus इन्फेक्ट कर दे आपके हार्ट को तो आपकी पूरी बॉडी कॉम्प्रोमाइज हो जाएगी। इसे एक टेक्निकल टर्म में कहते हैं कि Pegasus आपकी बॉडी के, आपके फोन के जिसे किसी एक सॉफ्टवेयर या किसी एक ऐप या किसी एक फंक्शन को इन्फेक्ट नहीं कर रहा है, वो आपके फोन के कर्नल ऑफ द डिवाइस एक होता है उसको इन्फेक्ट कर रहा है। और एक बार वो अगर इन्फेक्ट हो जाए तो आप पूरे फोन में जितना डेटा है उसको नहीं बता सकते। और पांचवा सबसे अच्छा फीचर, सबसे पावरफुल फीचर Pegasus का ये है कि ये सारे ऑपरेटिंग डिवाइसेस जितने सिस्टम्स होते हैं, चाहे आप आईओएस, जहाँ आप यूज़ कर रहे हो एंड्रॉयड फ़ोन तो आपका एंड्रॉयड हो, या फिर आप आईओएस यूज़ कर रहे हो क्योंकि आप एप्पल यूज़र हैं, या फिर आप किसी भी और ऑपरेटिंग सिस्टम को यूज़ कर सकें, ये सारे ऑपरेटिंग सिस्टम्स में घुस सकता है।